तो अभी ये clock की पीछे वाली बाजू है तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि इसको रिमू करने के लिए क्या करना है देख लेते देखो यहाँ पर प्रेस करना है तुमको अंदर की तरब प्रेस करना है आदाम से प्रेस करने के बाद यह खुल जाएगा ठीक है खुलने क करना है तुमको उधर की साइड में और बंद करना है फिर से वहां के साइट से यहाँ पर दिखा दो यहां से प्रेस करना है ठीक है और फिर से सेट करना है ठीक है आब इसमें पेंडूलम कैसा लगाते दिखाते इसको निकाला इसको उपर की तरब लिया पेंडूलम इसको आपको डालना है एक Slot DIY यहां पर डालना है, इसको यहां पर हम इंदर सेट करना है ठीक है सेट करके नीचे की तरब इसको यह करके छोड़ देना है, बस इतना ही है तो यह नीचे की तरब यह होगा, और अटोमेटिकली ग्रैविटेशणल की वज़े से नीचे रहेगा और जब तुम्हारा कुकू जो भी करेगा तो आटोमेटिकली वह पेंडूला मुमेंट देगा यह इतना चीज है अब दुसरा पार्ट है दुसरे पार्ट में हम देखेंगे कि इतने सेल लगेंगे और कितने सेल अपको कुण से चीज के लिए लगेंगे सबसे पहला यह वाला जो पार्ट है यहां परी शुकर के लिए उसके लिए और नीचे वाला जो पार्ट है तो मुमेंट नहीं देगा इसको लोग छोड़ देना है ठीक है तो आप समझ गए सेल का सेल का डायरिक्षिन प्लस माइनस देखके डालना है ठीक है डाल दो एक बार अब जो पहला बटन है इससे तुमारे घड़ी के लेग है लेग गुमेंगे ठीक है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यह कैसे काम करेंगा इसको बैक साइड में देखो हम लोग इसको रोटेशन कर रहे हो बटन को तो यह इससे तुम टाइम सेट करते हो ठीक है पिछे जाते ह अब फिर से बैक साइड में दूसरा जो बटन है इसमें देख लेता है नीचे की साइड में जो बटन है तुमारा वॉल्यूम सेट करने का बटन है वॉल्यूम को आवाज बढ़ेगा और नीचे करेंगे तो आवाज कम होगा वेसिकली वॉल्यूम का बटन है जो कुकु करना है यह प्रेस करना होता है अब आगे हम देखेंगे कि इसका टाइम को कैसे सेट कने में कैसा यूज होगा यह देखते हैं